WhatsApp delete message को कैसे रीड करें दोस्तों। अगर मान लो व्हाट्सएप के थ्रू आपको किसी ने कोई भी मैसेज या फ़ोटो वीडियो सेंड किया है और आप उस मैसेज को रीड करने से पहले यानी आप उस मैसेज को देखने से पहले उसने डिलीट फॉर एवरीवन करके डिलीट कर दिया है, तो इस सिचुएशन में आप उसका मैसेज को रीड नहीं कर पाएंगे दोस्तों। लेकिन गाइज आज की इस वीडियो में आप लोगों को जो ट्रिक दिखाऊंगा, अगर आप वो ट्रिक अप्लाई करते हो तो आप किसी का भी डिलीट मैसेज को आसानी से रीड कर पाएंगे व्हाट्सएप के अंदर। तो कौन सा ट्रिक है, आइए फटाफट से जान लेते हैं। उससे पहले आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए आज जान लेते हैं व्हाट्सएप डिलीट मैसेज को किस तरह से रीड करना है। इसके लिए दोस्तों आपको पहले एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना होगा। एप्लीकेशन का नाम क्या है बाद में बताता हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इस एप्लीकेशन किस तरह से काम करते हैं। तो आप जैसे ही इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे देना होगा लेट स्टार्ट। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा कंटिन्यू विथ एड्स, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इसके ऊपर टैप करना होगा, फिर आपको कर देना है डन। डन करने के बाद इन सभी को परमिशन देना होगा। आपको नीचे मिलेगा ग्रांट परमिशन, तो आप इस पर टैप करके इन सभी को परमिशन दे दीजिए। तो मैं यहाँ पे एक एक करके इन सभी को परमिशन देता हूँ। और परमिशन देने के बाद दोस्तों आपके सामने कभी-कभी ऐड वगैरह आ सकता है, तो आप ऐड को क्लोज कर दीजिए कुछ इस तरह। और जैसे ही इस एप्लीकेशन आपके फ़ोन में पूरी तरीके से ओपन हो जाएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपको इस एप्लीकेशन से आ जाना है बाहर। और बाहर आने के बाद मैं आप लोगों को प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ डिलीट फॉर एवरीवन मैसेज को दिखाई देता है या फिर नहीं। तो मैं यहाँ पे मेरा सेकंड व्हाट्सएप पे जाके कुछ मैसेज कर लेता हूँ मेरा मेन व्हाट्सएप पे। तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ मैसेज कर रहा हूँ और मैसेज करने के बाद मैं यहाँ से किसी भी एक मैसेज को डिलीट कर देता हूँ डिलीट फॉर एवरीवन करके। तो यहाँ पे देख सकते हो डिलीट फॉर एवरीवन करके मैं एक मैसेज को कर दिया हूँ डिलीट। तो अभी मैं जाता हूँ मेरा मेन व्हाट्सएप पे। तो यहाँ पे आप लोग देख ही सकते हो दोस्तों, मैं जो कुछ भी मैसेज किया था मेरा सेकंड व्हाट्सएप पे जाके उन सभी मैसेज यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन एक मैसेज डिलीट फॉर एवरीवन दिख रहा है। तो इस मैसेज को रीड करने के लिए मुझे जाना होगा उस एप्लीकेशन के अंदर। तो मैं उस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ, उसके बाद जाता हूँ इस चैट में। और जाने के बाद आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो दोस्तों, मेरा मेन व्हाट्सएप पे जो इस मैसेज डिलीट दिखा रहा था, अभी यहाँ पे इस मैसेज को मैं रीड कर पा रहा हूँ। तो इस तरह से आप व्हाट्सएप डिलीट मैसेज को आसानी से रीड कर पाएंगे। और अगर आपको किसी ने व्हाट्सएप के थ्रू कोई भी फोटो या वीडियो सेंड करके डिलीट करता है डिलीट फॉर एवरीवन करके, तो आपको मीडिया के अंदर उस फाइल दिख जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए जाइए प्ले स्टोर में। जाने के बाद सर्च कीजिए WhatsApp delete message recover. Search करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस एप्लीकेशन आ जाएगा, तो आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिए। और इस एप्लीकेशन का लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो का फर्स्ट कमेंट में। आप लिंक के ऊपर टैप करके भी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हो। सो, यही था दोस्तों आज का वीडियो। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। और आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं मिलता हूँ किसी अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।